तो गाइस कैसे हो आप सब? आई होप सब बहुत बढ़िया हो गए और आज डे सिक्सटी सेवन है हमारे चैलेंज का। और आज वाली वीडियो में आपको मैं एक चीज़ बताने वाला हूँ। लाइक काफ़ी लोगों को पता हो गया होगा अभी तक बट जिनको नहीं पता उनको बता दूँ, एक नई इलेक्ट्रिक व्हीकल आने वाली है। लाइक कल उसकी ग्लोबल अनवीलिंग है। Most probably expected delivery dates Jan 2023 से स्टार्ट होएँगे। अभी कुछ कंफर्म नहीं है। इनफैक्ट अभी लाइक लुक्स भी सामने नहीं आई है। कल है ग्लोबल अनवीलिंग एट सितंबर को। बट कंफर्म न्यूज़ है कि लाइक कल वही ग्लोबल अनवीलिंग है। और जो कार है महिंद्रा की तरफ़ से आ रही है कल ईवी हमारी X U V four hundred के नाम से। हाँ जी X U V three hundred सबको पता आती थी। तो लाइक ऑलमोस्ट वही वाली कार आ रही है। टेल लैम्प्स आपको सेम मिलेंगे हेडलाइट सेम मिलेगी ऑलमोस्ट फ्रंट ग्रिल में डिफरेंस आएगा क्योंकि ईवी कार्स में होता है। जैसे कि आप एस्टर या जेड एस ई में भी कंपेयर कर सकते हो। तो वही like X U V three hundred या X U V four hundred के नाम से आ रही है बट ई वी में तो लाइक ये हमारी एक राइवल होएगी नेक्सॉन को एंड हमारी जेड एस ई वी को। लाइक सबको पता है मिनी एस यू वी के रेंज में आ रही है लाइक मिनी एस यू वी की सेगमेंट में ई वी कार आ रही है कल महिंद्रा की तरफ़ से। वैसे भी महिंद्रा लाइक कार्स पे कार्स निकालता जा रहा है तो एक और उसकी कल ग्लोबल अनवीलिंग है। तो मैं आपको बताता हूँ थोड़ी बहुत पिक्चर से एक्सपेक्टेड प्राइस रेंज है। एक्सपेक्टेशंस है कि लाइक कितने किलोमीटर की रेंज देगी तो वो सब मैं बताता हूँ आपको वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ ये आपको दिख रही होगी लाइक स्पाई वीडियोस जो कि लीक होती है तो ये ही हमारी है एक वीडियो या फिर लाइक आप पिक्चर बोल सकते हो X U V four hundred की। आपको अलॉयज़ में डिफरेंस दिख रहा होगा इसमें, जो कि X you we three hundred से थोड़े बहुत अलग है बट हाँ आपको headlights and tail lamps almost same मिलेंगे। फ्रंट ग्रिल हमारी चेंज है एंड जो एक्सपेक्टेशंस या एक्सपेक्टेड चीज़ें मैंने आपको बतानी थी वो ये थी। लाइक ऑब्वियसली हर एक चीज़ कॉमन तो है एक्स you we three hundred से लाइक शेप्स वगैरह लुक वगैरह बट हाँ डायमेंशंस थोड़े बहुत फ़र्क हो सकते हैं। बाकी जो लाइक इसकी headlight tail lights and alloy design ये तो बिल्कुल सेम ही होंगे एक्स you three hundred से। बाकी जो फ्रंट ग्रिल है वो हमारी क्लोज होएगी, जैसे कि मैंने अभी आपको बता दिया। बाकी एक टीज़र वीडियो महिंद्रा की साइड से ऑफिशियली भी थी, वो भी अभी मैं आपको दिखाऊँगा इसमें। एंड जो मैंने आपको बताया था कि जो रेंज एक्सपेक्टेड हो सकती है वो 450 किलोमीटर्स की मेंशनड है अभी। लाइक श्योर नहीं है कि क्या है बट 400 प्लस दे सकते हैं आपको सिंगल चार्ज में। एंड एक्सपेक्टेड जो प्राइस है 15 लाख लिखा हुआ है बट जो मेरा गैस है 17 18 क्रॉस कर जाएगा ऑन रोड आते हुए, जैसे कि नेक्सॉन का भी अपना अच्छा मॉडल इतना ही का आता है, या फिर आप जेड एस ई वी के कह सकते हो अपनी एम जी की। तो लाइक ऑलमोस्ट इतने में ही रेंज करेगा। बट हाँ एक अच्छी सेल्स करेगी ये कार बिकॉज़ आजकल ई वी ट्रेंड में है और ई वी जो भी आ भी रही है लाइक टाटा की भी आ रही है तो वो भी लाइक काफ़ी सेल हुई है उसकी भी, या फिर आप एम जी की भी बात करो तो एम जी की भी काफ़ी सेल हुई है। एंड जैसे कि मैंने आपको बोला कि कल ग्लोबल अनवीलिंग है एट सितंबर को तो वो कंफर्म है। मैं आपको इसमें एक दो पिक्चर्स दी हुई है बट ये लाइक आपको एक्स वी थ्री हंड्रेड जैसे ही लगेगी। आप देख सकते हो टेल लैम्प्स भी आपको एक्स you we three hundred जैसे ही लगेंगे। एंड एक जो वीडियो ऑफिशियली महिंद्रा की साइड से आई है वो ये है, मैं आपको दिखा दूँ।
ये जैसे मैं आपको बता रहा था। तो ये आप देख सकते हो, इसमें फ्रंट ग्रिल आपको क्लोज दिखाई है। ये आप देख सकते हो, बिल्कुल क्लोज्ड है हमारी फ्रंट ग्रिल्स जो कि इंट्रोड्यूस होने वाली है। और इसमें लोगो भी शायद से क्रोम प्लेटिंग में या फिर लाइक डार्क ब्राउन स्टोन में, लाइट ब्राउन स्टोन में आएगा। ये आप देख सकते हो, कॉपर कलर है कुछ and X U V four hundred लिखा हुआ है। तो ये जैसे कि मैंने आपको बताया कि रिवील है हमारा एट सितंबर को seven thirty P M Indian standard time. तो वही लाइक अब जो भी है कल हमारी एग्जैक्ट चीज़ सामने आ जाएगी। बट हाँ, ये जो कार आएगी हमारा लाइक क्रोम टच में ज़रूर आएगी, बिकॉज यहाँ पे भी आपको क्रोम शेड दिख रहा होगा, आपको इसके लोगों में भी क्रोम टच दिख रहा होगा। तो ईवी में ये डिफरेंस आएगा हमारा। बाकी जो भी चीज़ें आएंगी मैं आपको अपडेट ज़रूर रखूँगा। यही बताना था कि लाइक हमारा राइवल फाइनली आ रहा है नेक्सॉन ईवी का, या फिर आप बोल सकते हो M G Z S E V का, क्योंकि सिर्फ ये दोनों ही अभी इस सेगमेंट में थी जो थोड़ी लाइक प्राइस रेंज में भी अफोर्डेबल थी एंड काफ़ी सेल्स हो रही थी इन दोनों कार्स की। तो लाइक लोग कंफ्यूज होते थे कि हम M G Z S E V पे जाए या फिर हम नेक्सॉन ई वी पे जाए। अब उनके पास एक और ऑप्शन आ जाएगा। ऑब्वियसली सेल्स इसकी लाइक डिलीवरी जान जैसे ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री लिखा हुआ है तो उसके बाद ही स्टार्ट होएगी। एंड क्या पता इसमें प्रोडक्शन में इनकी इश्यूज़ आए, बट हाँ एक कंपटीशन आ गया, एक और एक और राइवल आ गया है। आई होप सबको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हम मिलते हैं कल किसी नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, सी या।